शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें तुमने मेरे गोरफ को तुमने मेरे गोरफ को तुमने मेरे गोरफ को तुमने मेरे गोरफ को तुमने मारा गोरफ को मेरे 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 गोर अब देखो, मैंने तुम्हें इतनी बार बोला था लेकिन तुम बार बार उसे मुझसे चीलने की कोशिश कह रही थी, तो क्या होगा? वह लोबत आएगी ना? तुम्हें देखो, और गॉरभ मर गया तुम्हें तुम्हें मेरे गॉरभ को मोरे! अजि मैं कर होती हूँ उसे मारने वाली? ये जीना, मरना, ये सब कुछ उस उपर वाले के हाथ में और मैं? ये ता बस एक जरिया हूँ, लेकिन जिम्मेदान सिर्फ और सिर्फ तुम! मझे ना, तुम्हें एक छोटी सी अपनी बच्पन की कहानी बताने हैं? सुनो गेन, अब हुआ ये था के बच्पन में ना मेरी एक बहुत अच्छी सहेली थे, और उसके पास एक बहुत सिंगर गुडिया थे, एक बारना मैंने उससे वो गुडिया मांगे, लेकिन उसने मुझे वो गुडिया दे लिए, तो जानती हो मैंने क्या किया, उस गुड अखी इस जानता है, और किसी का ने है तो फिर तुम्हें मैं अपना गॉफ कैसे दी बताओ, ब तो बताओ, आपनों गौरफ कैसे दिडते ही मतलती है, जब मैने देखा न कि तुम जेतने वाली हो हो, गौरफ को पाने वाली हो, तो मैंने गौरुफ को मारती है egg minerali मेरा नहीं तो फिर किसी का भी नहीं हो समता गहना और पदा है क्या तुम गर्व के सुहागन तो नहीं बन पारे लेकिन आग इसकी विद्वा बनके रहोगी चुप बस हो गया उलवशी तुमारी हर गल्सी को में नजल अंताज करती आई और बार तुम्हें मात किया लेकिन इस बार नहीं क्यूंकि मैं भगवान नहीं हूँ श्री कृष्ण ने भी शिशुपाल को सो बार मात किया था जब उसके सो बार गालिया दी थी लेकिन एक तो एक भी बार जब उसने गाली दी तो श्री कृष्ण ने भी शिशुपाल का गला काट दिया था तुम्हारे साथ भी वही होगा कि याद जो किया है ना उसकी सेजा मैं खुद तुम्हें दूँगी मैं यह नहीं जाती कि मैं मैं गॉरब की तुहागंड बनूंगी या बेदुआ लेकिन तुम्हारे खुण की हत्यारण जरूर बानूगी अग्याद तुम्हें नहीं थोड़ूगी उर्वची एसके से कर सकती तुम्हें तुम्हें ने मेरे घौरण को अज क्यों रही हो उर्वची अज तुम दिल्दा नहीं बचोगी नहीं गेना रुक जाओ नहीं तुर का माँ आज मुझे कोई नहीं रोक सकता है अब मैं नहीं रुकूगी कि बगवार उपर जातर इसे तुम्हें किये कि चाजादे तुम्हें को पता मेल होगी स्कून का पता स्कून होता है तुम्हें कोई अज कारून अपने हाद में बखलेना रुक जाओगेना नहीं तुर के बखलेना तुम्हें कि बखलेना Gaurav, Gaurav तुमने देखा ना यह मुझे मारने की कोशिश करी थी तुम्हारी औरवर्शी को मारने की कोशिश करी थी जग आग इनदेखा मने मैं इसे इतना जादा समझाया कि कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हो और दूर रहे तूर रहे तूर रहे मेरे पती से कि विसे यह बहुत समझ ही नहीं हाते मैं पता है उसमें क्या कहा है कि अगर तुम गॉरफ से प्यार करती हो तो मैं तुम्हें मार देती हूं तो गॉरफ सिर्फ और सिर्फ मेरा हो जाएगा, और यह मुझे मार रही थी, गॉरफ तुमु गॉरफ फ्लीज मुझे बचा लो, गॉरफ मुझे इससे बोर डर लगता है, इससे मैं बोर्ट यू, प्लीज बचा लो, पता नहीं कि क्या कर देगी, खुछ नहीं होगा तुम है मर गई मर गई नहीं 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 गॉरण नहीं यह क्या किया तुमने गॉरण मैं इसे मारना चाहती थी मुझे इसे मादने का मसा चाहिए था गॉरण और तुमने कोई बात नहीं अब यहां क्यों खड़े हो गॉरण इसे और इसके आशिकों ना एक ताबूत मिटातो बंद दर्वाजे का राज जानने में कहना को पता चल गया था कि दिवार के पीछे आत्मा है पर अब वो बंद दर्वाजे का राज राज ही रह जाएगा पतार गहना पहले भी खोई थी और अब भी खो जाएगे पर इस बात गहना को कोई ढून नहीं पाएगा और ना ही इसे कोई बचा पाएगा अब यहां क्यों खड़े हो करो मैंने कहा ना इन सब को एक ताबूत में डालो और जल्दी काम खातम करो हाँ मुझे मेरी बेहन के आखरी दर्शन तो करने दो गौरत तुमने मुझसे गहना को मारने का मौका तो छीन दिया कम से कम उसे डफनाने की खुशी तो मर छीने दिया कोई एक ऐसा पल दे दो जो मुझे जिंदगी भर याद रहे मेरे दिल को खुशी दे, मेरे दिल को सुकून दे और इस तबूत में आखरी कील किसी अपने को ही लगाना चाहिए और मैं तो उसकी बेहन हुआ रहा मेरा तो हक बनता है है ना? तो मेरे रहा कि जानती हो गया ना दिवानगी और पागल पर में बहुत बड़ा फर्क होता है तुम तो गौरफ से प्यार करती थी ना पर मैं मैं गौरफ के लिए पागल थी पागल तुम जानते हो तुम गौरफ करने के चक्कर ने अपना इनाम इति हास में गर्ज कर लिया गए और जानते हो तुम गौरफ इस बैचारी का तो अंतिन संसकार भी नहीं सकता तुकि ये सिर्फ हम लोगों के लिए दुनिया के लिए तो ये लापता है ना और लापता ही रहेगे तो अब तुम रहो लापता और मेरा गौरफ और में हमेशा साथ साथ खुश रहेगे और इसे इसे जिन्दाई काड़ देना तडप तडपके ऐसे मर जाएगे जल्दी करो गोर, मेंपर सबी आतिम कंनल को कंनल को अग्वान का लाग लाग शुक्र एक है न कि तुम ठीक हो इस अधूरे प्याह की पूरी कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू मंग